Hello everyone, this is Monika Dua, your geography faculty. Welcome to Safal Batch. So I'm just waiting for everyone. एक बार सभी आ जाइए, हम वेट कर रहे हैं और उसके बाद आज हम लोग अपना फिफ्थ चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं। चैप्टर का नाम है land resources and agriculture. Let's wait, wait कर लेते हैं, अभी तो कोई जुड़ा भी नहीं है हमारे साथ, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं, let's wait, wait करते हैं स्टूडेंट्स के जुड़ने का और फिर हम लोग स्टार्ट करते हैं, ठीक है। अभी तक हमारे जितने भी लेक्चर्स हो रहे थे वो सारे के सारे रिकॉर्डेड हो रहे थे, ठीक है। आज फर्स्ट लेक्चर है हमारा लाइव सेशन Geography का ऑफिशियली, ठीक है। इससे पहले हम लोग जो है, hello everyone, hello create star, good evening. आपका नाम क्या है, अपना नाम बताओ। Good evening. आपने Geography, आपको पता ही है ना, इससे पहले हमारे जितने भी लेक्चर्स हो रहे थे those were recorded lectures and now we are taking our live sessions. अभी हम लोग अपने लाइव सेशन ले रहे हैं। नाम बताइए अपना प्लीज, नाम बताइए फटाफट से, नाम बताइए। And if there is anyone say hi hello in the comment section so that कि मैं देख सकूं कि कितने स्टूडेंट्स हैं। हेलो सत्यम, गुड इवनिंग। दिल खुश, ओह वेरी नाइस, नाइस नेम। हाँ दिल खुश, <laughs> nice name. Okay, hi Satyam, good evening. Hi, good evening. अपने यार नाम लिखा करो, ये रीड करना नहीं समझ में आता, पता नहीं आपने क्या क्या लिखा हुआ है, ठीक है। ओके शिवानी, हाय शिवानी, ठीक है। हाँ रिकॉर्डेड बोरिंग थी, तो अभी इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि आप लोग जो है मेरे साथ ना डेली, मतलब जब जब आपके पास शेड्यूल तो आ जाता है, आप Geography की क्लास के लिए जुड़े जुड़े रहना, ठीक है। सो आप पहले मेरे को ये बताओ, इससे पहले हमारे जितने भी लेक्चर्स हुए हैं, ठीक है, ओके, इससे पहले हमारे जितने, हेलो हेलो एवरीवन, ठीक है, जितने भी हमारे लेक्चर्स हुए हैं उसमें आपको कोई डाउट है? सारे लेक्चर्स आपको समझ में आए हैं अच्छे से? जितनी भी चीज़ें अब हम लोगों ने की हैं, वैसे अब से हमारे जितने भी सेशंस होंगे वो लाइव ही होंगे, ठीक है। लेकिन उसके लिए बहुत ज़रूरी है आप डे, मतलब जब जब आपके पास लाइव का नोटिफिकेशन आएगा तो आप जुड़ें, ठीक है। ऐसा नहीं है कि I am in the class and nobody is there in the class, ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है ना भाई। खाली खाली नहीं लगना चाहिए ना, आप लोगों का इन्वॉल्वमेंट होना बहुत ज़रूरी है, वरना मुझे क्या, मैंने तो लाइव सेशन लेना ही है, बट आपके जो डाउट्स होंगे वो साथ साथ कवर होते जाएंगे, ठीक है। चलिए सूर्या, हाँ ठीक है, fine, hi hello good evening. तो चलो स्टार्ट करें हम लोग, स्टार्ट करें हम लोग, ठीक है। आज हम लोग अपना फिफ्थ चैप्टर का पार्ट टू कवर करेंगे, Land Resources and Agriculture, ठीक है। इससे पहले वाले लेक्चर में आप लोगों ने बात पढ़ी थी कि लैंड के कौन कौन से यूजेस होते हैं। बैरन लैंड होती है, ठीक है, कल्चरेबल वेस्ट लैंड होती है, अदर वेस्ट लैंड होती है, वो सारा मैंने आपको कवर कराया था, कवर कराया था, ठीक है। आज का जो चैप्टर है ना, इसी चैप्टर के अंदर जो है ठीक है, इसी चैप्टर के अंदर जो है हम लोग क्या कवर करेंगे, इस चैप्टर के अंदर हम लोग बात करेंगे कि कौन कौन सी क्रॉप्स हमारे इंडिया में कल्टीवेट होती है। पूछो क्या कंफ्यूजन है, ठीक है, कौन कौन सी क्रॉप्स जो है वो इंडिया में कल्टीवेट होती है। देखो थोड़ा सा ये चैप्टर जो सेशन रहेगा ना स्टैटिक रहेगा, ठीक है, कैसा रहेगा, स्टैटिक रहेगा। तो मेरी ना आपसे रिक्वेस्ट है कि उसमें बोर मत होना, मतलब एक बार सारा थॉरोली रीड करते रहना, वहां से आपका स्टैटिक क्वेश्चन बन सकता है, वहां से जो है आपका स्टैटिक क्वेश्चन बन सकता है। क्लियर? तो करें स्टार्ट। चलो देखें आज हम क्या क्या पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे टाइप्स ऑफ फार्मिंग की, रेन फेड फार्मिंग क्या होती है वो सारी चीजों की हम लोग बात करेंगे, वेटलैंड फार्मिंग वो सब बात करेंगे। फिर हम बात करेंगे कि इंडिया में कौन कौन से फूड ग्रेन्स ग्रो किए जाते हैं। मैम इस टाइम तो पॉलिटिकल साइंस चलता है, फिर Geography कैसे ज्वाइन करेंगे? नहीं, ऐसा नहीं होता, आपने नोट किया होगा, एक दिन Geography की क्लास होती है, एक दिन पोल साइंस की क्लास होती है। मैं बता रही हूँ सूर्या आपको आपके क्वेश्चन का आंसर दे रही हूं मैं, और संजय आपको भी आपके क्वेश्चन का आंसर दे रही हूं मैं। अजीत कुमार हिंदी में पढ़ाया जाता है, मैं इंग्लिश नहीं बोल रही हूँ, मैं हिंदी बोल रही हूँ, मैं ऐसी लैंग्वेज बोलूंगी जो आपको समझ में आएगा, तो टेंशन लेने की बिल्कुल बात नहीं है, ठीक है। अब मैं सूर्य आपका रिप्लाई करती हूँ। देखो आप नोटिस करना, एक दिन पोल साइंस होता है, एक दिन Geography होता है। जैसे अब आज देखो, आज सैटरडे है, आज हमारा क्या हो गया, पोल साइंस है ना, कल संडे है, कल तो होता नहीं है, ठीक है। तो अभी मंडे को किसकी आएगी, पोल साइंस की क्लास आएगी, फिर ट्यूसडे को किसकी आएगी, Geography की क्लास आएगी, तो ऑल्टरनेट चलता है, ठीक है। सूर्या मिल गया आपको आपके क्वेश्चन का आंसर, ठीक है। Sanjay Kumar Singh, ma'am geography book नहीं आई, आ जाएगी, don't worry, और बहुत ही अच्छी बुक आने वाली है। आपको मैं एक बात बताती हूँ, इतनी अच्छी बुक है, मतलब आपको मार्केट में ऐसी बुक ही नहीं मिलेगी। क्यों? रीजन ये है, उस बुक के अंदर हम लोगों ने कंटेंट वाइज भी क्वेश्चंस डाले हैं। मतलब एक तो क्या होता है, नॉर्मली आपने बाकी की जो बुक्स देखी होंगी उसमें क्या होता है कि भाई चैप्टर की एक समरी दी, खत्म, ठीक है, चैप्टर की एक समरी दी और उसके बाद समरी देने के बाद बस थोड़े बहुत एमसीक्यूज हुए और खत्म। ऐसा ही होता है ना बाकी की बुक्स में। हमारी बुक्स ऐसी नहीं है, बिल्कुल अलग है। हमारी बुक्स में क्या है, पहले तो क्रक्स तो दे ही रखा है एनसीईआरटी का, उसके साथ साथ क्या दिया हुआ है, उसके साथ साथ टॉपिक वाइज भी क्वेश्चन दे रखे हैं, टॉपिक वाइज भी क्वेश्चन दे रखे हैं, और टॉपिक वाइज क्वेश्चन देने के बाद रैंक बूस्टर क्वेश्चन अलग दिए हुए हैं जो कि पेपर पैटर्न के ऊपर बेस्ड है। मैम पॉलिटिकल साइंस के तो एमसीक्यूज ही है, क्या मैं समझी नहीं शिवानी? एमसीक्यूज हम भी तो करते हैं। आपने अभी तक हमारी जितनी भी पोल Geography की क्लासेस देखी होंगी, आपने देखा होगा ना, आपने देखा होगा ना कि पहले मैं आपको चैप्टर की पूरी थ्योरी कराती हूँ और थ्योरी कराने के बाद मैं आपको रिवीजन क्वेश्चन कराती हूँ पेपर पैटर्न के ऊपर बेस्ड। आपने नोटिस किया होगा Geography के जितने भी आप लोगों ने पीछे सेशंस देखे होंगे।
एग्जाम का पैटर्न इंग्लिश में ही रहती है मैम? नहीं, एग्जाम आपका बाइलिंगुअल होगा, ठीक है, टेंशन मत लीजिए आप। डिपेंड करता है आप कौन सा मीडियम चूज करते हैं। मैम एनसीईआरटी ले या फिर pw की डोमेन Geography. हमारी जो डोमेन Geography की बुक है वो एनसीईआरटी से हमने ही बनाई है, तो टेंशन लेने की जरूरत ही नहीं है, ठीक है। तो जो चीजें हम करा रहे हैं उसी से हो जाएगा, एक परसेंट भी टेंशन मत लो, ठीक है। मैंने बता दिया सूर्य आपको आपके क्वेश्चन का आंसर। मैम हिंदी मीडियम के लिए भी, हाँ we are we are doing for that, हम लोग हिंदी मीडियम के लिए भी काम कर रहे हैं। चलो अब आपकी चैट हो गई बहुत ज्यादा, अभी हम लोग अपने चैप्टर स्टार्ट करते हैं, ठीक है, वरना हमारा कंटेंट रह जाएगा। बाकी के आपकी जो क्वेरीज है वो लास्ट के पांच मिनट में मैं लूंगी, ठीक है, लास्ट के फाइव मिनट्स में मैं आपकी क्वेरीज लूंगी, ठीक है भाई। चलो करें स्टार्ट। तो मैं आपको बता रही थी कि आज की क्लास में हम लोग बात करेंगे कि कौन कौन से हमारे इंडिया में फूड ग्रेन्स जो है उनकी कल्टीवेशन होती है, ठीक है, फाइबर क्रॉप्स क्या होती है उसके बारे में हम पढ़ेंगे, और हमारे इंडिया में agriculture सेक्टर को डेवलपमेंट करने के लिए, उसका विकास करने के लिए, ठीक है, उसका विकास करने के लिए क्या क्या कदम उठाए गए हैं। ओके ठीक है, सॉरी, ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखो आपको हम हम सबसे पहले बात करने वाले हैं टाइप्स ऑफ फार्मिंग की। सॉरी भाई, ठीक है, शौर्य आपका नाम है, okay I am so sorry, ठीक है, क्लियर। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं टाइप्स ऑफ फार्मिंग की। किसकी बात करने वाले हैं? टाइप्स ऑफ फार्मिंग की, क्लियर। तो देखो आपको पता है क्रॉप्स को क्या चाहिए होता है, मॉइस्चर चाहिए होता है। क्या चाहिए होता है? मॉइस्चर चाहिए होता है, पता है ना आपको। तो मॉइस्चर के बेसिस पे हमारी जो क्रॉप फार्मिंग होती है वो टू पार्ट्स में डिवाइड होती है, एक होती है इरिगेटेड और एक होती है रेन फेड, ठीक है। एक क्या होती है इरिगेटेड और एक क्या होती है रेन फेड, ठीक है। इरिगेटेड फार्मिंग जो होती है वो किसके ऊपर बेस्ड होती है? नाम से ही पता चल रहा है, इरिगेशन के ऊपर बेस्ड होती है। किसके ऊपर बेस्ड होती है? इरिगेशन के ऊपर बेस्ड होती है, क्लियर। इरिगेशन के ऊपर कैसे बेस्ड होती है? मेनली ये ना क्रॉप्स को देखो, आपको देखो इरिगेशन जिसमें बहुत ज्यादा यूज होती है। अब आपको भी ये बात पता है कि बहुत ज्यादा भी किसी चीज की आ, मतलब कहते हैं ना किसी अति भी हार्मफुल होती है, किसी चीज का ज्यादा होना भी हार्मफुल होता है। तो इरिगेशन फार्मिंग में क्या होता है, बहुत सारा मॉइस्चर मिलता है क्रॉप्स को, बहुत सारी नमी मिलती है, और उस नमी की वजह से कई बार क्रॉप्स के ऊपर नेगेटिव इंपैक्ट आ जाता है। कैसा इंपैक्ट आ जाता है? नेगेटिव इंपैक्ट आ जाता है। तो उसको प्रोटेक्ट करने के लिए ये फार्मिंग की जाती है, मतलब इरिगेशन फार्मिंग की जाती है, ठीक है। इसमें जो इरिगेशन होती है वो सप्लीमेंट्री सोर्स होती है वाटर का, ठीक है। और मतलब कुल मिला के बात यह है कि इस तरीके से इरिगेशन की जाती है कि जिसकी वजह से, मॉइस्चर की वजह से सॉइल को या मतलब क्रॉप्स को किसी भी तरीके का नुकसान ना हो। बोलो यहां तक क्लियर हो गया? यहां तक क्लियर हो गया आपको? बताओ भाई, बोलिए, यहाँ तक क्लियर हो गया? ठीक है, तो देखो इस तरीके की जो इरिगेशन होती है इसका मेन मोटिव क्या होता है, ज्यादा से ज्यादा मॉइस्चर प्रोवाइड कराना, और मॉइस्चर प्रोवाइड कराने के साथ साथ जो है क्या करना, ये देखना कि क्रॉप्स को जो चीजें चाहिए, जो जितनी क्वांटिटी में मॉइस्चर चाहिए वो मिल पा रहा है या नहीं मिल पा रहा है। क्लियर? और ये बेसिकली इसीलिए की जाती है ताकि हायर प्रोडक्टिविटी अचीव हो सके। देखो अल्टीमेटली आप एक बात बताओ, इंडिया आपको पता है टॉप नंबर वन पॉपुलेशन कंट्री बन चुका है। पहले ये बताओ, पता है आपको ये बात? बताओ भाई, ये बात पता है आपको? इंडिया इस टाइम पे पॉपुलेशन में टॉप वन बन चुका है, पता होगा ना? अभी रिसेंटली दस दिन पहले की बात है, इंडिया ने मतलब चाइना की पॉपुलेशन को क्रॉस कर दिया, फाइव मिलियन हमारी पॉपुलेशन ज्यादा हो चुकी है। अब आपको भी ये बात पता है कि जब पॉपुलेशन बढ़ती है तो जो सबसे पहली रिक्वायरमेंट आती है, जो सबसे पहली रिक्वायरमेंट आती है वो कौन सी आती है, वो कौन सी आती है, किसकी आती है? इरिगेशन, खाने की। किसकी आती है? खाने की, मतलब अनाज होना चाहिए सफिशिएंट हमारे पास जो है वो अनाज होना चाहिए। नहीं नहीं शौर्या, सेकंड नहीं, अब फर्स्ट बन गया इंडिया। आपने न्यूज नहीं पढ़ी? वन वीक पहले की न्यूज है, India has cross China's population by five million, पांच मिलियन से ज्यादा होगी इंडिया की पॉपुलेशन। ये अभी अभी न्यूज है, दस दिन पहले की न्यूज है, हार्डली दस दिन पहले की। पढ़ा होगा आप लोगों ने न्यूज में, थोड़ा सा न्यूज देखा करो, ठीक है? तो क्लियर? तो सुनो, जब भी पॉपुलेशन बढ़ती है तो पॉपुलेशन बढ़ने का जो सबके बाद सबसे पहला जो मेन ऑब्जेक्टिव होता है वो क्या होता है? खाना प्रोवाइड कराना। खाना तभी प्रोवाइड कराया जाएगा, देखो हमारी लैंड तो बढ़ नहीं रही है, अब लैंड क्योंकि बढ़ नहीं रही है तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, जितनी लैंड है उस पे ऐसे फार्मिंग मेथड यूज करने पड़ेंगे जिससे ज्यादा से ज्यादा क्या हो, प्रोडक्शन हो। तो प्रोडक्टिव इरिगेशन के अंदर यही किया जाता है, ज्यादा से ज्यादा प्रोडक्शन क्रिएट करने की कोशिश की जाती है, ठीक है। इसमें क्या किया जाता है, इसमें जो होता है water input per unit area जो होता है, ठीक है, वो ज्यादा होता है। मतलब आप क्या करते हो, आप इतनी मतलब इस तरीके से वाटर प्रोवाइड करते हो, ठीक है, जिसकी वजह से जो है इस तरीके से आप वाटर प्रोवाइड करते हो कि आपका जो है ज्यादा से ज्यादा वाटर रिटेन करके जो है क्रॉप्स का प्रोडक्ट, क्रॉप्स का जो प्रोडक्शन है वो क्या हो सके, इंक्रीज हो सके, ठीक है। इसके अलावा एक होती है आपकी रेनफेड फार्मिंग। रेनफेड फार्मिंग भी आगे टू पार्ट्स में डिवाइड होती है, एक होती है ड्राई लैंड और एक क्या होती है आपकी वेटलैंड। एक क्या होती है ड्राई लैंड और एक क्या होती है आपकी वेटलैंड, ठीक है। रेनफेड फार्मिंग भी आपकी कितने पार्ट्स में डिवाइड होती है, रेनफेड फार्मिंग भी आपकी कितने पार्ट्स में डिवाइड होती है, एक होती है आपकी ड्राई लैंड और एक आपकी क्या होती है? वेटलैंड। क्या होती है? वेटलैंड। बोलो यहां तक क्लियर हो गया? ड्राई ड्राई लैंड और वेटलैंड, क्लियर। आगे बढ़ते हैं। देखो ड्राई लैंड क्या होता है? ड्राई लैंड मेनली उस एरियाज में होती है जहां पे एनुअल रेनफॉल 75 सेंटीमीटर से भी कम होती है। जहां पे एनुअल रेनफॉल, एनुअल जो रेनफॉल होती है वो लेस देन, ठीक है, कितनी होती है? लेस देन 75 सेंटीमीटर होती है। क्या होती है? एनुअल रेनफॉल जो होती है वो कितनी होती है? लेस देन 75 सेंटीमीटर होती है। 75 सेंटीमीटर से भी क्या होती है? कम होती है। तो ऐसे एरिया को क्या बोला जाता है? ड्राई लैंड बोला जाता है। क्या बोला जाता है? ड्राई लैंड बोला जाता है। अब आप एक बात बताओ, यहाँ पे बारिश तो है नहीं, पानी है नहीं, तो यहाँ पर ऐसी क्रॉप्स ग्रो की जाती है जिनमें कम वाटर की नीड हो। अंडरस्टूड सी बात है। तो क्या क्या यहाँ पे क्रॉप्स किया जाता है? मोटे अनाज सुना हुआ है आप लोगों ने? मोटे अनाज बताओ भाई, मोटे अनाज सुना हुआ है आप लोगों ने? ठीक है, मोटा अनाज सुना हुआ है ना, रागी होता है क्रॉप, ठीक है, बताओ भाई, रागी है, ज्वार है, बाजरा हो गया, इस तरीके की जो क्रॉप्स होती है फिर वो यहाँ पर ग्रो की जाती हैं। ठीक है, क्लियर, समझ आ रही बात? और रेन वाटर हार्वेस्टिंग टेक्निक्स भी अडॉप्ट की जाती हैं। क्यों की जाती है रेन वाटर हार्वेस्टिंग टेक्निक? कोई मेरे को बता सकता है क्या कारण है, किस वजह से? आप मुझे ये बताओ, rain water harvesting techniques use की जाती हैं रेन ड्राई लैंड एरिया में, बताओ भाई क्यों की जाती है ड्राई लैंड एरिया में, बताओ क्या कारण है, किस वजह से ड्राई लैंड एरिया में जो है rain water harvesting technique use की जाती है। देखो अभी बताया है, ड्राई लैंड का मतलब लैंड क्या है, ड्राई है, सफिशिएंट बारिश नहीं हो रही है। अब बारिश नहीं हो रही है तो जब भी, भी वहां पे बारिश होती है तो उस बारिश के पानी को क्या कर सके, प्रोटेक्ट करके कंजर्व करके रख सके, ताकि जब पानी, जब बारिश ना हो तो उस कंजर्व्ड वाटर का हम क्या कर सके, यूज कर सके। समझ आ रही है बात? बोलो क्लियर हो रही है बात? वेरी गुड, बोलो क्लियर हो गया ना? ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो ये तो हम लोगों ने क्या पढ़ा है, ये हम लोगों ने पढ़ लिया ड्राई लैंड। अब हम पढ़ते हैं वेटलैंड। वेटलैंड में क्या होता है, रेनफॉल जो होता है वो इतना होता है कि जो भी प्लांट्स को मॉइस्चर जितना चाहिए होता है वो मिल जाता है। क्लियर? तो और कई बार तो ऐसा होता है यहाँ पर मतलब सफिशिएंट रेनफॉल होती है और सफिशिएंट रेनफॉल की वजह से होता क्या है, कई बार फ्लड आ जाती है। क्या आ जाती है? कई बार फ्लड आ जाती है और फ्लड आने की वजह से आपको भी पता है सॉइल इरेजन हो, इरोजन होता है। क्या होता है? सॉइल इरोजन होता है। क्लियर? और इस वजह से यहां पर वाटर इंटेंसिव क्रॉप्स ग्रो की जाती हैं। वाटर इंटेंसिव क्रॉप्स समझते हो? जिन क्रॉप्स में वाटर की ज्यादा नीड होती है, जिन क्रॉप्स में वाटर की ज्यादा नीड होती है, ऐसी क्रॉप्स ग्रो की जाती हैं। ठीक है, जैसे राइस है, जूट है, शुगर केन है, इस तरीके से। बोलो समझ आ रही है आपको बात?
बोलिए, समझ आ रहा है, यहाँ तक क्लियर हो गया? अब आपका ना यहाँ से पता है क्या क्वेश्चन पूछ सकता है आपके पेपर में, यहाँ से ये क्वेश्चन पूछ सकता है, वाटर इंटेंसिव क्रॉप्स किस तरीके के लैंड पर ग्रो की जाती है। चार ऑप्शन दे देगा तो आप ध्यान रखना, वेटलैंड फार्मिंग या किस तरीके की फार्मिंग में आती है ये वेटलैंड फार्मिंग। बोलो यहाँ तक क्लियर हो गया? बोलिए यहाँ तक क्लियर हो गया? आगे बढ़ते हैं, ये तो गलती से आ गया। अब हम बात करते हैं, आपको पता है कि हमारी इंडिया की जो इकोनॉमी है वो क्या है, एग्रीकल्चरल इकोनॉमी है। ये तो बताइए ना आपको, हमने पढ़ा है ना ये अभी तक। हमारे इंडिया की जो इकोनॉमी है वो क्या है, एग्रीकल्चरल इकोनॉमी है, पता ही है ना आपको। अब एग्रीकल्चरल इकोनॉमी इसलिए है क्योंकि हमारे इंडिया की 68.8% पॉपुलेशन कहाँ रहती है, रूरल एरियाज में रहती है। पता है ना आपको ये बात कि हमारे इंडिया की 68.8% पॉपुलेशन कहाँ पर रहती है, रूरल एरियाज में। और उन रूरल इस 68.8 में से अप्रोक्सीमेटली 55 से 58 ले लेती हूँ, मेरे को एग्जैक्ट डेटा याद नहीं है, बट इतने परसेंट जो पॉपुलेशन है वो किसके अंदर इन्वॉल्व है, agriculture में इन्वॉल्व है। किसमें इन्वॉल्व है, agriculture में इन्वॉल्व है। बोलो यहाँ तक क्लियर हो गया? तो अब आपको पता है कि इंडिया की जो इकोनॉमी है, अगर मैं अभी भी बोलूँ तो इंडिया गांव में बसता है, क्योंकि देखो ना अप्रोक्सीमेटली 69-70% पॉपुलेशन हो गई, तो इंडिया अभी भी गांव में बसता है, या इंडिया में अभी भी मेजर जो लोग किसके ऊपर डिपेंडेंट है, agriculture के ऊपर डिपेंडेंट है, है ना। क्लियर? तो मैं ये बात कह सकती हूँ। तो क्योंकि हमारे इंडिया की जो इकोनॉमी है वो agriculture है, ठीक है, तो इस वजह से जो है हमारे यहाँ पे जो क्रॉप्स होती है, ठीक है, हमारे यहाँ पे जि, जितना भी यहाँ पे जितनी लैंड पे क्रॉपिंग की जा सकती है उस लैंड के टू थर्ड पार्ट पर क्या होती है, क्रॉप्स ग्रो कर की जाती है। कितने पे, टू थर्ड पार्ट पर, क्योंकि कुछ आ, कुछ हमारी लैंड ऐसी है जिस पे क्रॉप्स उगाई जा सकती है लेकिन अभी उगाई नहीं जा रही है। तो टोटल मैं जितनी भी हमारे यहाँ पे क्रॉपिंग लैंड लगा लूं, ठीक है, तो उस क्रॉपिंग लैंड में से टू थर्ड लैंड पे क्या की जाती है, क्रॉप्स ग्रो की जाती हैं, ठीक है। तो हमारे इंडिया में फूड ग्रेन्स का एक इंपॉर्टेंट रोल है, तो इस वजह से फूड ग्रेन्स को जो है सीरियल्स और पल्सेस में क्या किया जाता है, डिवाइड किया जाता है। किस में डिवाइड किया जाता है, सीरियल और पल्सेस में डिवाइड किया जाता है। क्लियर? अब हम बढ़ेंगे सीरियल्स। अब देखो ये जो सीरियल्स होते हैं ये 54% ऑफ टोटल क्रॉप्ड एरिया, मतलब मान लीजिए हमारे इंडिया की 100% लैंड जो है क्रॉपिंग लैंड है, तो 100 में से 54% लैंड के ऊपर क्या होती है, सीरियल्स ग्रो होते हैं। The country produces about 11% of the cereals of the world. देखो ये डेटा आपको याद रखना है, ये बात आप ध्यान रखना, ये डेटा आपको याद रखना है कि इंडिया वर्ल्ड का कितना परसेंट सीरियल्स ग्रो करता है, प्रोड्यूस करता है, 11%। और वर्ल्ड में कितनी इसकी रैंक आती है, थर्ड रैंक आती है। कितनी रैंक आती है, थर्ड रैंक। बोलो यहां तक क्लियर हो गया। सीरियल्स के बारे में अगर मैं बात करूं तो आपको क्या याद रखना है, एक तो वर्ल्ड का कितना परसेंट सीरियल हमारे इंडिया में ग्रो होता है? 11 परसेंट। दूसरा, सीरियल्स के मामले में इंडिया की वर्ल्ड में रैंक कितनी है? थर्ड। ये बात आपको याद रहेगी? बोलो याद रहेगी यस और नो? बोलो याद रहेगी यस और नो? ठीक है। और सबसे मेन बात, हमारे हमारी टोटल क्रॉपिंग लैंड का, total cropping land, cropping land समझ गए ना, जिसपे क्रॉप्स ग्रो की जा सकती हैं, उस पे का 50 परसेंट जो पार्ट है वो क्या, उस पे क्या ग्रो होता है? सीरियल्स ग्रो होते हैं। बोलो समझ आ रही है बात? बताओ भाई। अब एक बच्चा मुझसे पूछ रहा है कि मैम सीरियल्स का मतलब क्या होता है, तो भाई देखो यही होता है। ये देखो, ये होते हैं सीरियल्स आपके, वीट, राइस इनको बोला जाता है, जो बहुत ही अच्छी तरीके के आपके ग्रेन्स होते हैं। क्लियर? वीट है, राइस है, ज्वार है, बाजरा है, ये सब सीरियल्स में आते हैं। क्लियर? बोलो यहां तक समझ आ गया? ठीक है, बोलो ये याद रहेगा ना आपको? ये मैंने पूरा इस पैराग्राफ का आपको एक छोटा सा क्रक्स दे दिया, इस पूरे पैराग्राफ का मैंने आपको एक छोटा सा क्रक्स दे दिया। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब हम बारी बारी से जितने भी हमारे इंडिया में सीरियल्स ग्रो होते हैं हम उनको पढ़ेंगे। सबसे पहले हम पढ़ेंगे राइस। आपको पता है, अगर मैं व्हाइट ग्रीन रेवोल्यूशन की बात करूं, एक बार सभी जरा बताना मुझे, ग्रीन रेवोल्यूशन में सबसे मेजर कौन सी क्रॉप्स को ग्रो किया गया था? मेजर टू क्रॉप्स को ग्रो किया गया था, कौन कौन सी? राइस और वीट। किसको ग्रो किया गया था? राइस और वीट। अगर आप देखोगे तो राइस हमारे, सॉरी वीट हमारी नॉर्थ इंडिया का स्टेपल फूड है। पता ना आपको नॉर्थ इंडिया का क्या है? स्टेपल फूड है। और यही अगर आप राइस देखोगे तो राइस आपके साउथ इंडिया का क्या है? स्टेपल फूड है। साउथ इंडिया का क्या है? स्टेपल फूड है। पता है ना आपको? यस और नो बताओ, पता है या नहीं पता? पता है ना आपको? वीट, हम आपने नोटिस किया होगा नॉर्थ इंडिया में ज्यादातर लोग रोटी खाते हैं, वीट, है ना। और साउथ इंडिया में आप लोगों ने नोटिस किया होगा ज्यादातर लोग क्या खाते हैं? ज्यादातर लोग जो है वो क्या खाते हैं? चावल खाते हैं, है ना। वहां पे तो एक टाइम चावल बनता ही बनता है। क्लियर? तो आप ये देखोगे, ठीक है। तो अभी हमने किसके बारे में पढ़ना है? राइस का। राइस का। Rice is the staple food of the overwhelming majority of the population in India, ठीक है। तो और लेकिन ये होता कहां पर है? Tropical humid areas. Humid areas का मतलब समझते हो? बताओ भाई, ह्यूमिड एरिया का क्या मतलब होता है? बताओ भाई, ह्यूमिड एरिया का क्या मतलब होता है? बता सकता है कोई? हाँ, कोलकाता में rice, very good. South India में आप जाके देखो राइस होता है एक टाइम पे। बताओ भाई, ह्यूमिड का मतलब क्या होता है?
ह्यूमिड का मतलब होता है जहां पर एयर में क्या होता है, मॉइस्चर होता है। जहां पे एयर में क्या होता है, मॉइस्चर होता है। और एयर में मॉइस्चर तभी होता है, वहीं पे होता है जहां पे वाटर रहता है प्रॉपर, है ना, क्लियर। तो मेनली जो आपकी राइस है वो ट्रॉपिकल, ट्रॉपिकल इसलिए बोला जाता है क्योंकि इसके लिए टेम्परेचर ज्यादा चाहिए होता है। क्या चाहिए होता है, टेम्परेचर ज्यादा चाहिए होता है, एग्जैक्टली, ठीक है। हमारे इंडिया में लगभग थ्री थाउजेंड वैरायटीज जो हैं वो ग्रो की जाती हैं, ठीक है, क्लियर। उसके अलावा अगर आप ये बात करो ये हमारे इंडिया में कहाँ कहाँ पर ग्रो किया जाता है, तो पंजाब है, हरियाणा है, वेस्टर्न यूपी है और नॉर्दर्न राजस्थान है। कहाँ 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 पे ग्रो किया जाता है, आ, एक सेकेंड, कहाँ कहाँ पे ग्रो किया जाता है, नॉर्दर्न राजस्थान में क्या किया जाता है, ग्रो किया जाता है। बोलो यहाँ तक समझ आ गया आपको? बोलिए यहाँ तक समझ आ गया आपको अच्छे से, यस और नो? बताओ भाई, यहाँ तक समझ आ गया? ठीक है, क्लियर। आगे बढ़ते हैं। चलिए अब हम बात करते हैं सदर्न स्टेट्स में अगर आप देखोगे तो वे, एक सेकेंड, सदर्न स्टेट्स में अगर आप देखोगे तो सबसे ज्यादा जो है, एक सेकेंड, सदर्न स्टेट्स में अगर आप देखोगे तो सबसे ज्यादा कहां पर राइस ग्रो होता है, वेस्ट बंगाल में ग्रो होता है। कहां पर ग्रो होता है, वेस्ट बंगाल में ग्रो होता है। इनफैक्ट अगर आप देखोगे, इनफैक्ट अगर आप देखोगे वेस्ट बंगाल में जो फार्मर्स राइस ग्रो करते हैं चावल, उसको अस, अमान और बोरो बोलते हैं। क्या बोलते हैं? अस, अमान और बोरा बोलते हैं। हाँ वेरी गुड, सबसे ज्यादा वेस्ट बंगाल में, वेरी नाइस, क्लियर। और इसके अलावा भी जो है, ठीक है, इसके अलावा भी जो है यहाँ पर जो है इसको खारिफ क्रॉप की तरह ग्रो किया जाता है। पहले तो आप मुझे ये बताओ राबी क्रॉप और खारिफ क्रॉप क्या होता है? लेकिन एनसीईआरटी में तो बिहार, यूपी, वेस्ट बंगाल है। हाँ तो एनसीईआरटी में बिहार, यूपी, वेस्ट बंगाल है, बिल्कुल किया जाता है, मैंने कब मना किया है? किया जाता है, बिल्कुल किया जाता है। यूपी मैंने बोला ही है, वेस्ट बंगाल मैंने बोला ही है, ठीक है, और बिहार भी है, बिहार के कुछ पार्ट्स में भी ग्रो किया जाता है। लेकिन अगर आप मेजर देखोगे तो यूपी और बिहार, यूपी और वेस्ट बंगाल में होता है ज्योति, ठीक है। एनसीईआरटी से ही लिखा हुआ है, ये कहीं और से तो मैंने लिखा नहीं है, आपको पता ही है ये बात, सारा का सारा जो है हम लोग एनसीईआरटी से ही बनाते हैं, ठीक है। बताओ भाई मैंने आपको क्या बोला है, बताओ मुझे खारिफ क्रॉप्स क्या होते हैं, बताओ खारिफ क्रॉप्स कौन सी होती है, बताओ। राबी क्रॉप्स, खारिफ क्रॉप्स और जायद क्रॉप्स, ये तीनों मैंने डिस्कस करी थी। बताइए भाई खारिफ क्रॉप कौन सी होती हैं, बताओ, यस और नो बताओ। Ma'am rabi from October to March and very good, kharif from June to September, very good. और आपको पता है खारिफ को समर क्रॉप्स भी बोला जाता है, पता है आपको खारिफ को समर क्रॉप्स भी बोला जाता है क्योंकि समर में ये सोन की जाती हैं। बताओ यस और नो।
वीडियो नहीं दिख रही? अच्छा वीडियो नहीं देखी थी। अच्छा पहले वाली वीडियो क्यों नहीं देखी, जाके देखना, ठीक है, मैंने कराया था इससे पहले वाले लेक्चर में, ठीक है। तो इसीलिए इसको समर क्रॉप्स भी बोलते हैं। समर क्यों बोलते हैं? क्योंकि समर में सॉन की जाती है, ठीक है। और फिर इसको जो है आ, आ, बाद में जो है आ, आ, मतलब विंटर्स के उससे पहले जो इसको क्या कर दिया जाता है, हार्वेस्ट कर दिया जाता है, ठीक है, क्लियर। तो इसको ये क्या है आपकी खरीफ क्रॉप है, ये ध्यान रखना। और साउथ वेस्ट मानसून, ये तो आपको पता ही है ना, हमारे इंडिया में जो मानसून आता है वो साउथ वेस्ट आता है। यस और नो, पहले ये बताओ, यस और नो बताओ भाई। आपको पता है हमारे इंडिया में जो मानसून आता है वो साउथ वेस्ट मानसून आता है। ये क्वेश्चन आता है Geography के लिए, सबसे हॉट क्वेश्चन है, इसको ध्यान रखना। बहुत बार आता है ये क्वेश्चन, बहुत बहुत बार आता है ये क्वेश्चन कि आ, हमारे इंडिया में जो मानसून होती है वो कौन से कौन सी डायरेक्शन से होती है। पता है आप सभी को ये हमारे इंडिया में जो मानसून होती है वो साउथ वेस्ट मानसून होती है। कैसे होती है देखो, अगर आप यहां पर देखोगे, ठीक है, ये हमारे पेनिनसुलर इंडिया है, ठीक है, पेनिनसुलर इंडिया है, ये हमारा क्या है बताओ भाई, अरेबियन सी है, और यहाँ हमारा क्या है, बे ऑफ बंगाल है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको बताइए, यहाँ से ऐसे जो है आपका मानसून जो है वो स्टार्ट होता है। और ये डायरेक्शन कैसे पता चलती है, आपने पढ़ा ही होगा, नहीं पता था, ये ध्यान रखना। ये Geography जब भी, भी पेपर बनाता है ना एग्जामिनर, तो वो एक्सपेक्ट करके चलता है कि Geography के बच्चों को ये तो पता ही होना चाहिए कि हमारे इंडिया में जो मानसून आता है वो कौन सा आता है। और ये बात आप ध्यान रखना, मानसून की डायरेक्शन कैसे पता लगाई जाती है, उसकी ना हमें टेल पकड़ लेनी चाहिए। टेल, टेल समझ रहे हो, पूंछ, टेल समझते हो, पूंछ कैसे, जैसे देखो ये नॉर्थ, ये साउथ, ये ईस्ट, ये वेस्ट। ऐसी मैं इसकी टेल भी बना दूं, मैं दूसरे कलर से बनाती हूँ ताकि तुम्हें डिफरेंस दिखे, ठीक है। ये ऐसे होती है ना, ठीक है, ये हमारी क्या है नॉर्थ, ये क्या है साउथ, ये क्या है ईस्ट, ये क्या है वेस्ट। तो अब ये हमारा ऐसा जा रहा है, ठीक है, ये हमारा ऐसा जा रहा है, क्लियर। तो यहां से आप इसकी पूंछ पकड़ोगे तो इसकी पूंछ तो पीछे है ना। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे कौन सी डायरेक्शन है, ये है आपकी साउथ, ये है आपकी वेस्ट, तो ये क्या बन जाती है आपकी साउथ वेस्ट। ये ध्यान रखना, हमारे इंडिया में जो मानसून आता है वो साउथ वेस्ट आता है, क्लियर, ये बात आप ध्यान रखना, ठीक है, क्लियर। आगे बढ़े, यस आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट वो कह रहा है India contributes 22.7% rice production in the world and ranked second after China in 2018। मतलब राइस प्रोडक्शन के मामले में इंडिया नंबर टेन टू पर था, कब, 2018 की ये बात कर रहा है। खैर ये डेटा पुराना हो गया है, आपसे कम पूछेगा, clear. About one fourth of the total cropped area is in the country is under rice cultivation. मतलब जितना भी इंडिया का क्रॉपिंग एरिया है उसका वन फोर्थ जो है वो वहां पर क्या कल्टीवेट होती है, क्या प्रोडक्शन होता है राइस का, ठीक है। West Bengal, UP and Punjab are the leading rice producing. ये ध्यान रखना, ये इंपॉर्टेंट है, ये आपसे पूछ सकता है कि हमारे इंडिया में सबसे ज्यादा जो है कौन से स्टेट्स में जो है वो राइस ग्रो होता है, प्रोड्यूस होता है, West Bengal, UP and Punjab. Clear? आगे बढ़ते हैं, ठीक है। सबसे ज्यादा आप देखोगे तो पंजाब, तमिलनाडु, हरियाणा, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, वेस्ट बंगाल और केरला में इसका आपको यील्ड जो मिलेगा वो लेवल हाई मिलेगा। यील्ड लेवल समझते हो आप क्या होता है? बताओ भाई, ये जो लिखा हुआ है yield level of rice is high, क्या मतलब होता है इसका, बता सकते हो मुझे? What is the meaning of yield level, बता सकते हैं क्या कोई? क्या मतलब होता है यील्ड का, बताओ बताओ भाई, क्या मतलब होता है यील्ड का, कोई बता सकता है? What is the meaning of yield level of rice? देखो यील्ड लेवल का मतलब ये है कि ये वो लैंड है, बिल्कुल मैम मैप वाले क्वेश्चन भी कराएंगे क्या? बिल्कुल कराऊंगी, आपने देखी नहीं है वीडियोस पहले, मैंने मैप वाले क्वेश्चंस कराए थे आपको, सारे मैप मैं आपको सारे कराते हुए चलती हूँ, ठीक है, क्लियर, समझ आ रही है बात? फिलहाल देखो मेरे को आप ये बताओ, देखो यील्ड का मतलब ये होता है कि जो वहां की जो लैंड है ना वो कितना प्रोडक्टिविटी दे पा रही है, ठीक है। तो अगर आप देखोगे, वेरी गुड, कितना प्रोडक्टिविटी, एग्जैक्टली अंजलि मैंने भी वही बोला है, ठीक है, कितनी ज्यादा प्रोडक्टिविटी वो दे पा रही है। तो आप देखोगे तो इन एरियाज में सबसे ज्यादा, इनफैक्ट वो कह रहा है अगर आप पहले चार स्टेट्स की बात करो ना, मतलब पंजाब, तमिलनाडु, हरियाणा और आंध्रा की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर लगभग पूरी लैंड ऐसी है जहां पर सबसे ज्यादा जो लैंड है वो राइस कल्टीवेशन के अकॉर्डिंग होती है। क्लियर, समझ आ रही है बात? और Punjab and Haryana are not traditionally rice growing areas. ये देखो, ये बड़ी अच्छी लाइन है, जरा मेरे को बता सकते हो इसका मतलब क्या है? जरा मेरे को आप बता सकते हो इसका क्या मतलब है कि पंजाब और हरियाणा में पुराने टाइम से नहीं खेती होती आ रही, बाद में होनी स्टार्ट हुई है। पता है कब से? बताओ मुझे। ग्रीन रेवोल्यूशन में सबसे पहले ग्रीन रेवोल्यूशन जो आई थी सबसे ज्यादा कौन से स्टेट्स में आई थी बताओ भाई? पंजाब और हरियाणा में ही तो आई थी। याद है प्रीवियस क्लासेस में पढ़ा था आप लोगों ने कि पंजाब और हरियाणा के जो फार्मर्स आपने देखे भी होंगे, वेस्टर्न यूपी के आपने फार्मर्स देखे होंगे, वो आपको थोड़े से सही मिलेंगे, उनकी इनकम थोड़ी अच्छी मिलेगी। रीजन क्या है, वहां पे जो है बहुत ज्यादा वहां पे क्या आई थी, ग्रीन रेवोल्यूशन की वजह से बहुत प्रोडक्शन हुआ था। याद है, पढ़ा होगा आप लोगों ने प्रीवियस क्लासेस में, ठीक है। तो ये बात आप ध्यान रखना, ठीक है। आगे और बढ़ते हैं, ठीक है। पंजाब और हरियाणा में देखो हुआ भी है, देखो अगला यही दे रखा है। अब देखो पंजाब हरियाणा में जो राइस प्रोडक्शन स्टार्ट हुआ था वो 1970s में हुआ था, जब ग्रीन रेवोल्यूशन आई थी। मेरा क्वेश्चन आप लोगों से, जरा देखते हैं कौन क्वेश्चन मेरे आंसर करेगा। आप मुझे ये बताइए, इंडिया में ग्रीन रेवोल्यूशन के फादर किसको बोला जाता है? बताओ भाई मुझे, इंडिया में ग्रीन रेवोल्यूशन के फादर जो है वो किसको बोला जाता है? Father of Green revolution in India. बताओ भाई मुझे, इंडिया में ग्रीन रेवोल्यूशन के फादर किसको बोला जाता है? ग्रीन रेवोल्यूशन कब आई थी, इन विच ईयर? 1966 7 के आसपास आई थी, seven seven seven, sixty seven, seven, sixty eight के आसपास आई थी, ठीक है, ये ध्यान रखना। नाइनटीन सेवेंटीज बोल दिया जाता है, ठीक है। I guess आपका नाम क्या था, मैं फिर से भूल गई, ठीक है, मुझे ध्यान नहीं आपका नाम, क्लियर। लेकिन 68, 67 के आसपास आई थी, तो नाइनटीन सेवेंटीज बोल दिया जाता है। इनफैक्ट, इनफैक्ट उस टाइम पे जो हमारी पीएम थी ना, इंदिरा गांधी जो थी, उन्होंने जो है वीट के नाम पर स्टैम्प्स भी इंट्रोड्यूस करे थे, ठीक है, वीट के नाम पर स्टैम्प्स भी इंट्रोड्यूस करे थे। बताओ भाई मुझे जरा, father of green revolution India में किसको बोला जाता है? क्या दे रहे हो आप आंसर? मनकोम्बू संभव नहीं, बताओ भाई क्या दे रहे हो आप आंसर, बताओ। के एन राज को बोला जाता है? नहीं, आप बताओ, आप देखो Geography के स्टूडेंट्स हो, आपको ये तो पता ही होना चाहिए। अरे नहीं भाई, ग्रीन रेवोल्यूशन के फादर माउंट कम्बू कहां से हो गए, भूल गए हो क्या? ग्रीन रेवोल्यूशन बताओ भाई, ग्रीन रेवोल्यूशन तो फिर वो आप ये बताओ, एम एस स्वामीनाथन किसके फादर है? एम एस स्वामीनाथन, हाँ देख लिया मैंने, आपका नाम दिलकुश है। बताओ एम एस स्वामीनाथन किसके आ, वो है आ, फादर है, बताओ फिर। एम एस स्वामीनाथन बताओ किसके हैं फिर वो फादर? एम एस स्वामीनाथन किसके फादर है बताओ, चैट बॉक्स पे फटाफट से बताओ। एम एस स्वामीनाथन किसके फादर बोले जाते हैं फिर, बोलिए। ग्रीन रेवोल्यूशन के फादर इंडिया में एम एस स्वामीनाथन को बोला जाता है और वर्ल्ड में बोला जाता है नॉर्मन बोरलॉग को, ठीक है। एम एस स्वामीनाथन, हाँ ग्रीन रेवोल्यूशन ही तो बोला, और मैंने क्या बोला है, भूल गए हो ना? ग्रीन रेवोल्यूशन के फादर एम एस स्वामीनाथन को बोला जाता है, ठीक है, इंडिया में। और अगर वर्ल्ड की बात करूं तो वर्ल्ड में ग्रीन रेवोल्यूशन के फादर बोला जाता है नॉर्मन बोरलॉग को। किसको बोला जाता है? नॉर्मन बोरलॉग को। ये ध्यान रखना, ये आपसे पूछ सकता है क्वेश्चन, आपको पता होना चाहिए ये जो डिफरेंट डिफरेंट फादर मदर है, ठीक है। हाँ तो मैंने क्या बोला है, ग्रीन रेवोल्यूशन ही तो बोला है मैंने भी, और क्या बोला है मैंने? ये जी आर क्या मतलब क्या है, ग्रीन रेवोल्यूशन ही तो है, ठीक है। तो मैम पूरा नाम है, अच्छा पूरा नाम, लेकिन आप एम एस स्वामीनाथन याद रखो ना, एम एस स्वामीनाथन याद रखो, ठीक है। मेन आप उनका सरनेम याद रखो, आपको पेपर में एम एस स्वामीनाथन देगा, ठीक है। वर्गीज कुरियन व्हाइट रेवोल्यूशन के, बिल्कुल वर्गीज कुरियन आपके व्हाइट रेवोल्यूशन के फादर है, वेरी नाइस, ठीक है। चलिए ये आप ध्यान रखना, clear. Genetically improved varieties of seeds, ठीक है, मतलब बहुत अच्छी वैरायटी के सीड्स यूज किए गए, पेस्टिसाइड्स यूज की गई, ठीक है, ताकि जो है ज्यादा से ज्यादा राइस का प्रोडक्शन हो सके, क्लियर। उसके बाद है the Yield of these crop is very low in rainfed areas of MP, Chhattisgarh and Odisha. ये ये कह रहा है जिन एरियाज में बारिश, जिन एरियाज में बारिश नहीं होती है, जैसे छत्तीसगढ़ है, एमपी है, ओडिशा है, वहां पर जो है, हाँ आपने भी यही बोला था बट आप उसको शॉर्ट में बोला M S Swaminathan, that's it. Main आप उनका सरनेम बोला, आप सरनेम ही नहीं बोला आपने, तो सरनेम बोलना बहुत जरूरी है। स्टार्टिंग के नाम मैच कर सकते हैं ना, इसीलिए आप उनका सरनेम बोलो। क्लियर? ठीक है। तो एमपी, छत्तीसगढ़, ओडिशा, यहाँ पे आपको भी पता है कि यहाँ पे इतनी बारिश नहीं होती है और इसकी वजह से यहाँ पर जो राइस का जो प्रोडक्टिविटी होती है वो ज्यादा नहीं होती है। क्लियर? I guess समझ आ गया होगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं वीट के ऊपर। Wheat is the second most important cereal crop in India after rice, ये ध्यान रखना। सेकेंड नंबर पर कौन सी है? वीट है। क्लियर? इंडिया वर्ल्ड की 12.8% टोटल वीट प्रोड्यूस करी थी 2017 के अकॉर्डिंग। ठीक है, 2017 के अकॉर्डिंग। क्लियर? अब आप मैं फिर वही बात है, ये 2017 का डेटा दे रखा है, 18, 19, 20 का नहीं है हमारे पास डेटा, आपकी एनसीईआरटी में नहीं है डेटा, तो नो नीड टू वरी। आपसे ना डेटा फिर इसलिए वो कम पूछता है। हाँ, वो जैसे सेंसस वाला मैंने आपको बताया था, सेंसस है वो तो 10 साल के बाद होती है, तो सेंसस का डेटा पूछ सकता है आपसे, नो डाउट पूछ सकता है, लेकिन ये डेटा वो होते हैं जो हर साल चेंज होते रहते हैं, तो ये नहीं पूछेगा। क्लियर? इसमें जो मेन याद रखने वाली बात है वो बता देना। हाँ ज्योति मैं बता रही हूँ बेटे साथ साथ। एक तो आपको ये ध्यान में रखना है कि second most important cereal crop आपकी कौन सी है? वीट है, है ना, वीट है। क्लियर? एक आपको ये याद रखना है। मेनली जो है ये तब की जाती है, ये एक राबी सीजन की क्रॉप है, ये आप ध्यान रखना। ये कौन सी क्रॉप है? राबी सीजन की क्रॉप है, यानी विंटर सीजन की क्रॉप है, क्योंकि इसको विंटर में सोन किया जाता है। इसको कब बोया जाता है? वीट को विंटर्स में बोया जाता है, तो इसलिए राबी क्रॉप है। ये भी ध्यान रखना, आपसे पूछ सकता है वीट जो है वो कौन सी क्रॉप है, राबी, खरीफ या जायद या कोई और नाम दे देगा, तो आप ध्यान रखना राबी क्रॉप है। ठीक है, उसके अलावा जो है हमारे इंडिया का, नॉर्थ इंडिया का 85% जो एरिया है वो उस पे जो है वीट ग्रो की जाती है। और इसके अलावा कहाँ कहाँ पर ग्रो की जाती है? इंडो गैंगेटिक प्लेन में। इंडो गैंगेटिक प्लेन समझते हो? इंडो गैंगेटिक प्लेन मतलब जहां से आपकी गंगा रिवर जो है वो फ्लो होती है, इंडस गंगा आपकी जो रिवर फ्लो होती है वहां पर, मालवा प्लेट्यू, ठीक है, और थोड़ा बहुत आपका हिमालय रीजन में ये ग्रो की जाती है। क्लियर? समझ आ रही है बात? But it is a rainfed crop in Himalayan highland parts of Malwa plateau in MP. MP Gujarat में भी थोड़ी बहुत फ्लो की जाती है, ठीक है। आ, हाँ मैंने वो 200 बाय 200 वाली स्ट्रेटेजी डाली हुई है वीडियो, वो आपकी आ जाएगी एक दो दिन के अंदर अंदर, ठीक है। और आप ध्यान रखना, ये आपको याद रखना है मेन आपको इसमें, और ये याद रखना है। देखो आप नोटिस कर रहे होगे मैं कहीं कहीं पे स्टार लगा रही हूँ, मैंने यहाँ पे स्टार लगाया है, ये आपको याद रखना है।
इसमें आपको ये याद रखना है कि हमारे इंडिया का जो भी टोटल क्रॉपिंग एरिया है उसके 14% पर क्या की जाती है, वीट ग्रो की जाती है, ये आपको याद रखना है। यूपी, एमपी, पंजाब, हरियाणा, ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। आप क्या देखोगे, पंजाब हरियाणा में इसका प्रोडक्टिविटी बहुत ज्यादा है, जबकि यूपी, राजस्थान और बिहार में देखोगे तो वहां पे ना बहुत ज्यादा है ना बहुत कम है, मॉडरेट लेवल पर प्रोडक्टिविटी होती है, मतलब बहुत कम भी नहीं होती और बहुत ज्यादा भी नहीं होती है। क्लियर? पंजाब हरियाणा को कंपेयर करोगे तो उससे ज्यादा नहीं होती है, उससे बहुत कम होती है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि बहुत कम होती है, ठीक है, ये आप ध्यान रखना। Clear? The states like MP, Himachal, Jammu Kashmir growing wheat under rainfed condition have low yield. वही बात है, यहाँ पे इनके जो प्रोडक्टिविटी है ये क्या है, कम है। समझ आ रही है बात? समझ आ रही है आपको बात? बोलिए, क्लियर हो रही है आपको ये बात? Because of green revolution, बिल्कुल मैंने आपको अभी बताया ना ज्योति कि ग्रीन रेवोल्यूशन में मेजर दो, दो क्रॉप्स के ऊपर फोकस किया गया था। बिल्कुल ज्योति, एक वीट और एक राइस। तो आप पंजाब और हरियाणा में देखोगे तो वीट और राइस का होता ही है ज्यादा, पर यील्ड एरिया आपको ज्यादा ही मिलेगा, है ना? क्लियर? बिल्कुल ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है जवार। अब जवार अगर आप देखोगे तो ये हमारा जो है ये है आपके वो सीरियल्स जो मोटे अनाज होते हैं ना, उनको बोला जाता है। आपने मोटे अनाज सुना हुआ है? मोटे अनाज बताइए भाई, आप लोगों ने मोटे अनाज सुना हुआ है? बताओ भाई, मोटा अनाज का मतलब देखो अब टेम्परेचर कितना चाहिए होता है, देखो थोड़ा सा दिमाग लगाओ आप अंजलि, थोड़ा सा दिमाग लगाओ आप। हमने कब इसको सोन किया था, एक बार जरा हम लोग इसी को लेकर चलते हैं, आ, इसको वीट को। आप एक बात बताओ, हम वीट को कब ग्रो करते हैं बताओ? सर्दियों में ग्रो करते हैं ना। अब सर्दियों में ग्रो करते हैं, इसका मतलब क्या है, थोड़ा सा दिमाग लगाओ। सर्दियों में मतलब नवंबर में, है ना, तो ज्यादा हमें टेम्परेचर नहीं चाहिए होता, ज्यादा हमें टेम्परेचर नहीं चाहिए होता, क्योंकि इसको हम काटते कब है, आप देखो कि इसकी हार्वेस्टिंग हम कब करते हैं, तेरह अप्रैल आता है ना बैसाखी पे, जब आपकी वीट की वो होती है हार्वेस्टिंग होती है, आपको पता ही होगा, है ना, है ना। तो ज्यादा इसके लिए आपको वो नहीं चाहिए होता, ठीक है, टेम्परेचर नहीं चाहिए होता। बोलो क्लियर हो रही है बात? बोलो समझ आ गया आपको अंजलि? तो थोड़ा सा ना वैसे दिमाग लगाया करो, जैसे मतलब कि किस तरीके का टाइम पर वो बोया जा रहा है, उसके बाद वो कैसा टाइम आ रहा है, वहीं से तुम्हें टेम्परेचर का अंदाजा हो जाएगा। क्लियर? तो ज्यादा टेम्परेचर नहीं चाहिए होता, क्योंकि आप देखो हम लोग अप्रैल में इसको काट लेते हैं और मार्च में कोई ज्यादा टेम्परेचर नहीं होता, है ना। अगर आप उसके कंपेरेटिवली देखोगे तो जून जुलाई में अच्छा खासा टेम्परेचर होता है, है ना। तो ऐसे आप कंपेयर किया करो, ठीक है। चलिए हम लोग आते हैं जवार। जवार का मतलब क्या होता है, मोटा अनाज, ठीक है। अब सॉरी मोटा अनाज अगर आप देखोगे तो हमारे इंडिया में 16.50% जो टोटल क्रॉपिंग एरिया है उस सब पे मिला के आपका जो है मोटा अनाज होता है। अब इसमें आता क्या है, इसमें आता है आपका जवार, जिसे सॉर्गम भी बोला जाता है। और ये हमारे इंडिया में कितने परसेंट उस पे होता है, 5.3 परसेंट एरिया पे होता है। कितने पे होता है? 5.3 परसेंट एरिया पे होता है, ठीक है। अब ये क्या है, इसके लिए ना ज्यादा वो नहीं चाहिए होती है, पानी नहीं चाहिए होता है, तो ये सेमी एरिड एरियाज में ग्रो होता है। कहां पर ग्रो होता है ये? सेमी एरिड एरियाज में ये ग्रो होता है, ठीक है। सेमी एरिड समझ रहे हो, जो आधे सूखे एरियाज होते हैं, ठीक है। इसमें जो है अगर आप देखोगे, हाँ ये लाइन याद रखना, ये बड़ी इंपॉर्टेंट लाइन है, इसके ऊपर मैं स्टार लगा रही हूँ, इसको याद रखना, ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, ये वाली लाइन कि अकेला महाराष्ट्र जो है हमारे इंडिया में जितना जवार प्रोड्यूस होता है, ठीक है, जवार क्या होता है अब बताओ भाई, जवार क्या होता है? मोटा अनाज होता है, बताओ भाई कौन बताएगा इनको कि क्या होता है जवार, ठीक है। हमारे इंडिया में जितना भी जवार प्रोड्यूस होता है, सॉर्गम प्रोड्यूस होता है, उसका अकेला महाराष्ट्र ऐसा स्टेट है जो आधे से ज्यादा जो है सॉर्गम प्रोड्यूस करता है। क्लियर? ये आप ध्यान रखना, यहाँ पे आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि which of the following state जो है, कौन सा जो स्टेट है, ठीक है, कौन सा जो स्टेट है वो आधे से ज्यादा जवार जो है इंडिया का अकेले प्रोड्यूस करता है। यहां से आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है, ध्यान रखना महाराष्ट्र, ठीक है, क्लियर? हाँ हाँ बिल्कुल, मोटा ना जिसको चारा फसल वगैरह भी बोलते हैं, वेरी नाइस, बिल्कुल सही है। क्लियर? यहाँ तक समझ आ रही है बात? इसके अलावा महाराष्ट्र के अलावा और कहाँ कहाँ पर होता है? महाराष्ट्र के अलावा अगर आप देखोगे तो कर्नाटका में होता है, एमपी में होता है, आंध्र प्रदेश में होता है और तेलंगाना में होता है। ये तो आपको याद रखना है। क्लियर? ये आपको याद रखना है। लेकिन सबसे मेन बात आपको क्या याद रखनी है कि अकेले इंडिया में कौन सा ऐसा स्टेट है जो आधे से भी ज्यादा जो है सॉर्गम प्रोड्यूस करता है, तो वो कौन सा है आपका? वो आपका कौन सा है? महाराष्ट्र। बोलो भाई, यहां तक क्लियर हुआ? पहले यहां तक सभी थम्स अप दो मुझे, बताओ भाई यहां तक क्लियर हुआ? पहले यहां तक सभी थम्स अप दो। आप ये बताओ, आपको समझ में आ रहा है ना आपको मेन मेन क्या क्या डिटेल याद करनी है? अगर आप अपने पास में एनसीईआरटी लेके बैठे हो ना, तो एनसीईआरटी में उसको आप ना, अगर आपके पास वो हो, आ, क्या बोलते हैं, हाईलाइटर हो या मार्कर हो, ठीक है, तो आप उसको हाईलाइट करते जाओ, ठीक है। ये आप ध्यान रखना, आपको पूरी की पूरी लाइन याद नहीं रखनी है। पहले ये बताओ क्लियर हो रहा है? बिल्कुल अच्छे से समझ में आ रहा है आपको क्या क्या चीजें याद करनी है? आगे बढ़ते हैं। अच्छा, ये it is sown in both kharif and rabi season in southern state, but it is a kharif crop in northern India where it is mostly grown as a fodder crop. पहले तो ये बताओ फॉडर क्रॉप क्या होती है? बहुत अच्छे से समझ में आ रहा है, वेरी नाइस, thank you. तो ये बताओ फॉडर क्रॉप क्या होती है, पहले ये बताओ फॉडर क्रॉप होती है, मैं आ, मैं रीशु दिल्ली में जोनहारी कहते हैं इसे, पता नहीं दिल्ली में भी यार ज्वार ही बोलते हैं, कोई दिल्ली में कुछ अलग तो नहीं बोलते होंगे इसको, ठीक है। चलिए अब मेरी बात सुनिएगा आप लोग कि मैं आपको ये कह रही थी, यस, पहले तो ये बताओ फॉडर क्रॉप क्या होती है। फॉडर क्रॉप ये होती है जिसे आपके पशु वगैरह खाते हैं, ठीक है, जिसे आपके क्या खाते हैं, पशु वगैरह खाते हैं। तो वैसे तो खरीफ और अच्छा, अब आपसे ये भी पूछ सकता है कौन से कौन से, अच्छा आपसे यहाँ से एक क्वेश्चन ये भी पूछ सकता है, कौन से सीरियल को आप खरीफ और रबी दोनों सीजन में ग्रो कर सकते हो? तो आप क्या बोलोगे? जवार, ये ध्यान रखना, ठीक है। लेकिन अगर आप देखोगे नॉर्दर्न इंडिया में तो ये खरीफ क्रॉप है, ठीक है। क्या है ये? खरीफ क्रॉप है, ठीक है, और इसको एज अ फोडर ग्रो किया जाता है। विंध्याचल में ये एक रेनफोड क्रॉप है और इसकी वजह से क्योंकि पानी नहीं होता है तो इसलिए प्रोडक्टिविटी भी क्या होती है, ये कम होती है। क्लियर? प्रोडक्टिविटी भी क्या होती है, ये कम होती है। समझ आ रही है बात? अब हम बात करेंगे बाजरा। बाजरे की तो रोटी भी खाते हैं ना, गाना भी आया था अभी, ठीक है, बाजरे की तो रोटी भी खाई जाती है, पता ही होगा आपको। क्लियर? तो बाजरा जो होता है वो हॉट और ड्राई क्लाइमेटिक कंडीशन में उगाया जाता है, मतलब गर्मी चाहिए होती है, टेम्परेचर चाहिए होता है और सूखा चाहिए होता है। सूखा समझ रहे हो, बारिश ना हो, ह्यूमिडिटी ना हो, ऐसे एरिया में ही उगाया जाता है, ठीक है। It is a hardy crop which resist frequent dry spells and drought in this region, ठीक है। इट मतलब ड्रॉट क्योंकि सूखी रीजन में होती है ना तो ज्यादातर वहीं पर ही उगाया जाता है। It is cultivated alone as well as part of mixed cropping, ठीक है। कई बार तो इसको क्या किया जाता है, दूसरी क्रॉप्स के साथ भी उगा देते हैं, मिक्स्ड क्रॉपिंग आपने सुना ही होगा, ठीक है। हमारे इंडिया में 5.2% एरिया पे ये ग्रो किया जाता है, आपको ये याद रखना है। आपको क्या याद रखना है, हमारे इंडिया में 5.2% जो जितना भी टोटल क्रॉपिंग एरिया है उसके 5.2% एरिया पर आपका बाजरा उगाया जाता है। क्लियर? बोलो, बाजरा उगाया जाता है। क्लियर हो गया यहाँ तक? आगे बढ़ते हैं, ठीक है। बाजरा कहाँ कहाँ पर उगाया जाता है? देखो मैंने आपको क्या बोला, सूखा, हॉट। तो आप देखो राजस्थान हो सकता है ना इसका एरिया, क्योंकि राजस्थान में आपको पता है कि एक तो टेम्परेचर भी अच्छा खासा होता है, प्लस बारिश तो वैसे ही वहां पे कम होती है, पता ही होगा आपको। तो महाराष्ट्र का कुछ एरिया है, गुजरात है, यूपी है, राजस्थान है, हरियाणा है, ठीक है। हाँ, क्योंकि रेनफेड रेनफेड क्रॉप है तो सिंपल सी बात है, इसकी जो वो होती है पर यील्ड एक्टिविटी होती है, मतलब वही प्रोडक्टिविटी ज्यादा नहीं होती है। क्लियर? हाँ, पिछले कुछ सालों में इसकी प्रोडक्टिविटी बढ़ी है। कहां कहां पर? हरियाणा में और राज्य गुजरात में। क्यों बढ़ी है गुजरात और हरियाणा में? क्योंकि आपको पता ही है, क्योंकि वहां पे जहां जिन एरियाज में पहले पानी की कमी होती थी, अब वहां पे जो है कैनल्स के थ्रू जो है वो पानी पहुंचाया जा रहा है। क्लियर हो रही है ये बात? बोलो, क्लियर हो रही है आपको ये बात? ठीक है। उसके बाद आता है मेज। मेज भी जो है वो आपका एक फूडर क्रॉप है और फूड भी है। क्लियर? ये भी एक सेमी एरिड क्रॉप है, मतलब आधे सूखे एरियाज में उगाई जाती है। बिल्कुल, वेरी नाइस। राजस्थान में सबसे ज्यादा होता है, बिल्कुल।
ठीक है। उसके बाद जो है ये मेज जो है आपके टोटल क्रॉपिंग एरिया पे कितने परसेंट पे उगाई जाती है, 3.6%, ये आपको याद रखना है। क्लियर? आप ये देखोगे मेज के लिए स्पेसिफाइड कोई वो नहीं है, स्टेट नहीं है, ठीक है, स्टेट नहीं है। हाँ बिल्कुल, यहाँ पर ग्रीन रेवोल्यूशन आया था एग्जैक्टली। तो जिन चीजों की पहले यहाँ पर कमियां थी ना, ठीक है, जिन चीजों की पहले यहाँ पर कमियां थी वो सारी कमियां फिर पूरी कर दी गई हैं, ठीक है, क्लियर। उसके बाद जो है, वैसे तो इसका पूरा कोई वो नहीं है, ये पूरे इंडिया में उगाया जाता है, सिर्फ पंजाब और ईस्टर्न नॉर्थ ईस्टर्न एरियाज को छोड़कर, ठीक है, पूरे इंडिया में उगाया जाता है, ठीक है। अच्छा आप भी उगाते हो, वेरी नाइस, क्लियर। फिर तो आपको और बहुत अच्छे से पता होगा, फिर तो आपको बहुत ही अच्छे से पता होगा, क्लियर, समझ आ रही है बात। तो एक पंजाब और नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट को छोड़कर, क्योंकि आपको पता है नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट में तो वैसे भी, हाँ बिल्कुल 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 रिशु, ठीक है, वैसे भी आपने देखा होगा नॉर्थ ईस्टर्न एरियाज में तो कल्टीवेशन बहुत ही कम होती है। हाँ जी हाँ जी बिल्कुल, ठीक है, समझ आ रही है बात। आपने नोटिस किया होगा कि नॉर्थ ईस्टर्न एरियाज में वैसे भी कल्टीवेशन agriculture इतनी ज्यादा नहीं होती है। आपने नोटिस किया होगा ज्यादातर वहां पे टी वगैरह कॉफी वगैरह प्लांटेशन फार्म्स ही है, ठीक है। हाँ बिल्कुल देखी ज्योति, मैंने देखी है उसकी रिपोर्ट, क्या हुआ, बिल्कुल देखी है, क्या हुआ, कुछ कहना चाह रहे हो उस रिपोर्ट पे? बिल्कुल देखी है मैंने उनकी रिपोर्ट, ठीक है। तो यहाँ तक समझ आ गया आपको, आगे बढ़ते हैं। अच्छा मेनली हमारे इंडिया में कहाँ कहाँ पर होता है? कर्नाटक, मैंने आपको बोला ना पूरे इंडिया में होता है, पंजाब और नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट को छोड़कर, तो देखो लगभग सभी में दे रखा है, क्लियर। अच्छा इसका जो है वो यील्ड लेवल जो है वो ज्यादा है, क्यों ज्यादा है? इसलिए ज्यादा है, बताओ भाई मुझे आप, इसका, इसका जो है मेज का जो है वो यील्ड लेवल ज्यादा है, बताओ क्यों ज्यादा है, बताओ क्या कारण हो सकता है, तो बताओ भाई यील्ड लेवल जो है, नो वर्ड्स मैम, मैं भी यही कहना चाह रही हूँ, नो वर्ड्स, ठीक है, मैं भी यही कहना चाह रही हूँ, फिलहाल के लिए कुछ नहीं कहा जा सकता हूँ, ठीक है। तो बताओ मुझे कि मेज का जो है वो यील्ड लेवल जो है वो ज्यादा होता है बाकी जितने आपने ज्वार बाजरा के कंपेटिवली पढ़ा है तो, ठीक है, ज्वार बाजरा का हमने अभी क्या पढ़ा था कि वहां उसकी प्रोडक्टिविटी इतनी अच्छी नहीं है, क्लियर, लेकिन इसका ज्यादा है, क्या कारण है? मेज का जो वो है ज्यादा है, प्रोडक्टिविटी ज्यादा है, व्हाट इज द रीजन बताओ भाई। और आप नोटिस करोगे सदर्न स्टेट्स में ज्यादा है, जैसे जैसे सेंट्रल इंडिया में आता है, ठीक है, छत्तीसगढ़ की तरफ आता है, झारखंड की तरफ आता है, ठीक है, यहाँ की तरफ जैसे आता जाएगा तो इसका यील्ड कम होता जाएगा। बताओ भाई क्या कारण है जिसकी वजह से इसका यील्ड ज्यादा है, बताओ।
मेज का क्या कारण है, किस वजह से इसका यील्ड जो है वो ज्यादा है, बताओ क्या कारण है? What do you think? Ma'am maize का यील्ड लेवल ज्यादा है because इसको वाटर सप्लाई उतनी नहीं चाहिए होती है। ओके मैम खाने में अच्छा होता है ना? अच्छा खाने में अच्छा होता है। ज्योति ने बोला है कि मैम क्योंकि इसके लिए वाटर सप्लाई ज्यादा नहीं चाहिए होती है। देखो वाटर सप्लाई ज्यादा नहीं चाहिए होती है, वो आपकी बात बिल्कुल ठीक ही है। आपने एक बात और भी नोटिस करी होगी कि आप अगर नोटिस करोगे तो ये लगभग हर तरीके पूरे इंडिया में उगाया जा सकता है, ठीक है, ये हमारे इंडिया में पूरे हर जगह पर उगाया जा सकता है, ठीक है, एक पंजाब और एक नॉर्थ ईस्टर्न को छोड़कर। तो मतलब ये हर, इसको हर तरीके की आप देख रहे हो क्लाइमेटिक कंडीशन जो है वो मतलब किसी भी तरीके की क्लाइमेटिक कंडीशन को ये सूट कर सकता है। समझ आ रही है बात? इस वजह से ये है। आ, नहीं नहीं, अगर देखो आप ह्यूमिड की बात कर रहे हो कि ह्यूमिड क्रॉप है, ठीक है, तो स्टेट्स में अगर आप सदर्न में देखोगे तो क्या नॉर्थ इंडिया में नहीं उगाया जाता? अब नॉर्थ इंडिया में आप देखो बिहार है, ठीक है, यूपी है, एमपी है, कर, ठीक है, फिर यहाँ पे भी तो उगाया जाता है ना ये। कि रीजन ये है कि आप देखो नॉर्थ, आपने नोटिस किया ही होगा कि नॉर्थ इंडिया और साउथ इंडिया दोनों में टेम्परेचर में जमीन आसमान का फर्क होता है, पता ही होगा ना आपको, है ना। साउथ इंडिया के एरिया ज्यादा है इक्वेटर के पास, आपने पढ़ा होगा ना पुराने Geography में, मैं समझा नहीं सकती वो बना के, वरना हम टॉपिक से भटक जाएंगे, पर आपने पढ़ा होगा कि साउथ इंडिया के जो स्टेट्स है वो इक्वेटर से ज्यादा पास है और नॉर्थ इंडिया के जो स्टेट्स है वो इक्वेटर से थोड़ा दूर है, है ना। लेकिन ये तो नॉर्थ और साउथ दोनों में ही ग्रो हो रहा है क्योंकि ये हर तरीके के क्लाइमेट, क्लाइमेटिक कंडीशन को वो कर सकता है, कैरी कर सकता है, इस वजह से इसका हाई यील्ड ज्यादा है, ठीक है। अब हम पढ़ेंगे पल्सेस। कोई बात नहीं ज्योति, होता रहता है, कोई नहीं, गलतियों से ही सीखते हैं, इनफैक्ट गलतियां करनी चाहिए, ठीक है। अब हम पढ़ेंगे पल्सेस। पल्सेस का मतलब क्या होता है? दालें। अब हम क्या है? दालें। तो देखो पल्सेस भी जो है आपको पता है पल्सेस में सबसे ज्यादा क्या होता है? प्रोटीन्स होता है। क्या होता है? प्रोटीन होता है, ठीक है। इसकी वजह से जो होता है नेचुरल जो आपकी नाइट्रोजन फिक्सेशन होती है, ठीक है, जो नेचुरल फर्टिलिटी लेवल चाहिए होता है जो सॉइल का, वो इंक्रीज होती है, ठीक है। इंडिया जो है सबसे ज्यादा जो है पल्सेस ग्रो करता है। The cultivation of pulses in the country is largely concentrated in dry lands of Deccan. सबसे ज्यादा डेक्कन प्लेट्यू में होता है और हमारे नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट में होता है। नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट समझ गए आप? बताओ भाई, नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट का मतलब क्या हुआ? What is the meaning of north western part of India? बताओ भाई, what is the meaning of north western part of India? क्या मतलब है north western part of India का? नॉर्थ वेस्टर्न में आपके कौन कौन से स्टेट्स आ जाते हैं? आपका कुछ पंजाब का पार्ट आ जाता है, कुछ हरियाणा का पार्ट आ जाता है, राजस्थान का पार्ट आ जाता है, गुजरात का पार्ट आ जाता है, ठीक है। तो वहां पर आपकी पल्सेस जो है वो ग्रो होती हैं, ठीक है। ये ध्यान रखना, ये इंपॉर्टेंट है कि पल्सेस हमारे टोटल क्रॉपिंग एरिया का कितने परसेंट पार्ट पर ग्रो होती है? 11% पार्ट पर ग्रो होती है, ठीक है, ग्रो होती है, क्लियर। और सबसे पहले जो ग्राम और टर, चने की दाल होती है ना ग्राम, और टर मेरे ख्याल से अरहर की दाल होती है, है ना। हाँ पंजाब, हाँ, बिल्कुल ले सकते हैं, उसका कुछ पार्ट भी ले सकते हैं, ले सकते हैं, ठीक है, क्लियर। आप बताओ, ग्राम तो चना होता है ना, अरे यार हिलता बहुत है, ठीक है, ग्राम क्या होता है, चना होता है, और टर आपका अरहर होता है, क्लियर। तो ये मेजर जो है आपकी दालें हैं, क्लियर। अब हम देखते हैं ग्राम और टर के बारे में। ग्राम जो है वो आपके सब ट्रॉपिकल एरियाज में ग्रो होती हैं, सब ट्रॉपिकल एरियाज वही आपके नॉर्थ पार्ट वाले एरियाज, ठीक है। और अगर आप देखोगे तो ये राबी सीजन क्रॉप है, ये आप ध्यान रखना, ये आपसे पूछ सकता है कि ग्राम जो है, चना जो है वो कौन से सीजन की क्रॉप है, तो आप ध्यान रखना राबी सीजन क्रॉप है, ठीक है। नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट में ये उगाई जाती है, ठीक है। और इसके लिए जो है जस्ट वन और टू लाइट शावर्स और इरिगेशन आर रिक्वायर्ड, ज्यादा इरिगेशन इसके लिए नहीं चाहिए होती है, ठीक है, क्लियर, ज्यादा नहीं चाहिए होती है। और सबसे ज्यादा कहां पर ग्रो होती है आपकी, पंजाब है, हरियाणा। देखो मैंने आपको कहा था ना कहीं किसी बच्चे को पंजाब में डाउट था, ठीक है, तो पंजाब, हरियाणा और नॉर्दर्न राजस्थान में ये ग्रो होती है, क्यों, ग्रीन रेवोल्यूशन की वजह से। मैम आज ये हो जाएगा पूरा, ज्योति पूरा देखो मुझे नहीं लगता आज हो पाएगा क्योंकि काफी स्लाइड्स हैं, अभी तो हम थर्टी टू पे हैं, अभी तो ये लगा लो कितनी है आज, सिक्सटी फोर स्लाइड्स हैं, नहीं हो पाएगा, कोई नहीं, हम लोगों की तो अब क्लास रेगुलर लाइव ही होएगी, मतलब regular in the sense alternate days पे, तो टेंशन मत लो, हो जाएगा, ठीक है, क्लियर। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट है हमारा, कहां पर थे हम लोग, थर्टी टू पर थे ना, ओके यस। नेक्स्ट हम लोग बढ़ते हैं इस पे। At present gram covers only two two point eight percent of the total cropping area, मतलब हमारे इंडिया में जितनी एरियाज पे क्रॉपिंग एरिया है उसमें जस्ट टू पॉइंट एट परसेंट पर क्या होती है, ये ग्रो होती है, क्या, ग्राम, ठीक है। स्टेट्स आप याद रख ही लेना कौन कौन से स्टेट्स हैं, ठीक है, स्टेट्स आप याद रख ही लेना कौन कौन से स्टेट्स है, कौन कौन से स्टेट्स है, एमपी है, यूपी है, महाराष्ट्र है, आंध्र प्रदेश है, तेलंगाना और राजस्थान है, ठीक है, क्लियर। ये तो रिपीट ही हो गया, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है टर। टर मतलब होता है अरहर। अरहर की दाल खाई है आप सभी ने? अरहर की आ, आपने दाल खाई है क्या? अरहर की दाल खाई होगी ना आप लोगों ने, है ना, तो वही है ये। Tur is the second most important. सबसे पहली कौन सी थी? चना थी ना, दालों में सबसे पहली कौन सी है? चना मतलब ग्राम, और दूसरी कौन सी है? टर मतलब अरहर, ठीक है। इसको जो है रेड ग्राम या पीजन पी भी बोला जाता है, ये तो उसके नाम दे रखे हैं, ठीक है। और मेनली ये आपको यही याद रखना है, हमारे टोटल एरिया का क्रॉपिंग एरिया के कितने परसेंट पर होती है? टू परसेंट पर होती है। फिर देखो, फिर एक इंपॉर्टेंट बात महाराष्ट्र वाला, कि महाराष्ट्र अकेला वन थर्ड हमारे इंडिया में जितना टर पैदा होता है, जितना अरहर की दाल पैदा होती है, उसका अकेला वन थर्ड महाराष्ट्र में पैदा होता है। इससे पहले हमने महाराष्ट्र का कौन किसके लिए किया था, जो हमने टू थर्ड पढ़ा था, बताओ भाई, इससे पहले भी हमने महाराष्ट्र स्टेट का पढ़ा था ना, बताओ बताओ मुझे, इससे पहले भी हम लोगों ने महाराष्ट्र स्टेट के बारे में एक बात पढ़ी थी ना कि वो अकेले उसका टू थर्ड पैदा करता है, प्रोड्यूस करता है। बताओ किसके बारे में पढ़ा था हम लोगों ने? हाँ बिल्कुल बिल्कुल, नोट्स बिल्कुल मेरे, आप लेक्चर्स मैंने आपके, आप नोटिस कर रहे होगे सारी एनसीईआरटी की लाइंस है, क्योंकि पेपर तो भाई एनसीईआरटी से बनना है ना डोमेन का, तो टेंशन लेने की जरूरत ही नहीं है। जवार के लिए, ओके, बाकी बताओ। ज्योति ने तो आंसर दिया कि मैम जवार के लिए पढ़ा था, वेरी गुड। बाकी भी बताओ, बाकी भी बताओ, बाकी भी बताओ। हाँ जवार के लिए पढ़ा था, वेरी गुड, ठीक है। तो आप ये ध्यान रखना, क्लियर। तो और दूसरा हमने किसके लिए पढ़ा है? टर यानी अरहर के लिए पढ़ा है, क्लियर, याद रखना, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, हमारे इंडिया में टर कहाँ कहाँ पर पैदा होता है? वही है, यूपी है, कर्नाटक है, गुजरात है, एमपी है, क्लियर, समझ आ रही है बात? इनमें पैदा होता है। अब हम पढ़ते हैं ऑयल सीड्स। अब हम क्या पढ़ेंगे? ऑयल सीड्स, ठीक है। ऑयल सीड्स जो होते हैं एडिबल ऑयल्स होते हैं, बताइए आपको, क्लियर। आपका आ, आपका गुजरात है, राजस्थान है, तेलंगाना है, आंध्र प्रदेश का कुछ पार्ट है। अच्छा, आप लोगों ने अभी आंध्र प्रदेश के बारे में न्यूज सुनी है? आंध्र प्रदेश की सुनने में आया कैपिटल चेंज हो गई है, सुनिए आंध्र प्रदेश की न्यूज? आंध्र प्रदेश की कैपिटल जो है वो चेंज हो गई है, सुनिए, बताओ भाई, यस और नो बताओ। आंध्र प्रदेश के बारे में आप लोगों ने न्यूज सुनी है, उसकी कैपिटल अभी चेंज हुई है, क्या हुई है उसकी कैपिटल, बताओगे जरा? बताओ क्या हुई है उसकी कैपिटल, बताओ। फिर थोड़ा करंट अफेयर पे फोकस करा करो, काम आएगा आपके, आपको पता ही है ना, अभी आपके पेपर में आने हैं करंट अफेयर, जनरल टेस्ट में आएंगे आपके करंट अफेयर्स। 25 में जो जीके, विशाखापट्टनम, ओके विशाखापट्टनम, बाकी बताओ। चलो होमवर्क है ये आप लोगों के लिए, होमवर्क है, पता करके आना। अभी आंध्र प्रदेश की कैपिटल चेंज हुई है, पता करके आना कौन सी है, ठीक है, क्लियर। चलिए, कर्नाटका है, इन सारे एरियाज में आपकी वो होती है, ऑयल सीड्स ग्रो होते हैं। अगर आप टोटल क्रॉपिंग एरिया का देखोगे तो 14% टोटल क्रॉपिंग एरिया का देखोगे तो 14% ऐसा एरिया है, ठीक है, 14% आपका ऐसा एरिया है जहां पर आपकी क्या होती है, जहां पर आपकी क्रॉप्स जो है वो क्या होती है, वो वो होती हैं क्रॉप्स नहीं, सॉरी, आपके ऑयल सीड्स जो है वो क्या होते हैं, लिए जाते हैं, ठीक है। और ये फिर उसके आपके नाम दे रखे हैं, कौन कौन से मेन ऑयल सीड्स आपके निकाले जाते हैं, ठीक है, क्लियर, ओके। उसके बाद है ग्राउंड नट्स। ग्राउंड नट्स क्या होता है? ग्राउंड नट्स क्या होता है बताओ भाई, ग्राउंड नट्स क्या होता है? <clears throat> Amravati उससे पहले थी, अमरावती उससे पहले थी, अब अभी चेंज हुई है। अमरावती उससे पहले थी, ठीक है, अब उससे पहले चेंज हुई है, क्लियर, समझ आ रही है बात? ग्राउंडनट्स की अगर मैं बात करूं, ठीक है, तो ग्राउंडनट्स आपके क्या होते हैं? ग्राउंडनट्स आपके होते हैं आपकी मूंगफली, ठीक है, क्लियर। ग्राउंडनट्स आपके क्या होते हैं? मूंगफली होते हैं, ठीक है।
पता नहीं क्या, ठीक है। ग्राउंडनट्स आपके क्या होते हैं? मूंगफली होते हैं, ठीक है, ओके यस। तो अगर आप इंडिया का आप देखोगे तो इंडिया का 18.8% जो टोटल, अ, मतलब इंडिया ने 2018 में टोटल जो है वो कितना, अ, जो है ग्राउंडनट प्रोड्यूस किया था, 18.8% कितना प्रोड्यूस किया था? 18.8% किया था, ठीक है। अब आप ये ध्यान रखना, ये हमारे इंडिया में टोटल कितने क्रॉपिंग एरिया पे प्रोड्यूस होता है? 3.6% पे। कितने पे प्रोड्यूस होता है? 3.6% पे ये प्रोड्यूस होता है। कहां कहां पर ये प्रोड्यूस होता है? तो कहां कहां पर ये प्रोड्यूस होता है? तो आप देख पाओगे गुजरात है, राजस्थान है, तेलंगाना है, तमिलनाडु है, आंध्र प्रदेश है, ठीक है, क्लियर। यहां यहां पर ये जो है वो प्रोड्यूस होता है। बोलिए यहां तक क्लियर हो गया? बोलिए यहां तक क्लियर हो गया आपको? ठीक है, यहां तक क्लियर हो गया, ओके। हम ना ग्राउंडनट्स को कंप्लीट कर लेते हैं, ठीक है। हम लोग लास्ट अपने ग्राउंडनट्स को कंप्लीट कर लेते हैं जो कि ऑलरेडी हो चुका है कंप्लीट, और बाकी ये जो हमारी ये जो चीजें हैं इसको हम लोग जो है नेक्स्ट क्लास के अंदर कवर करेंगे, ठीक है, क्योंकि आज ये नहीं हो पाएगा, ठीक है, आज ये हमारा नहीं हो पाएगा। अभी तो बहुत सारा है, दो तीन स्लाइड्स रह गई होती तो मैं कवर भी करा देती, बट अभी आपको भी पता है बहुत सारा है। टोटल हमारी 64 स्लाइड्स है, ठीक है, टोटल हमारी क्या है 64 स्लाइड्स है, क्लियर। तो आप मेरी बात सुनना पहले, अभी कोई चले मत जाना, पहले मेरी बात ध्यान से सुनना, ठीक है। एक तो आपको क्या करना है, आप में से कुछ बच्चे ऐसे भी होंगे जो साइकोलॉजी के स्टूडेंट होंगे, ठीक है, तो साइकोलॉजी की भी क्लास हो रही है हमारी, आपको पता ही अच्छे से, मंडे एंड फ्राइडे, ध्यान रखना। साइकोलॉजी की क्लास हमारी कब हो रही है? मंडे एंड फ्राइडे होती है, मॉर्निंग में 10 बजे, ठीक है। मॉर्निंग में कितने बजे होती है? 10 बजे होती है, क्लियर। और एक आप याद रखो, हमारी Geography की क्लासेस हो रही है, Geography और पोल साइंस की क्लासेस ऑल्टरनेट पर होती है। कब होती है? ऑल्टरनेट पर होती है। ऑल्टरनेट पर कैसे होती है? जैसे अभी आज, आज क्लास हुई, आज सैटरडे है, तो अब मंडे को क्लास होगी आपकी पोल साइंस की, फिर ट्यूसडे को क्लास होगी आपकी Geography की, 5 बजे ही होगी क्लास, ये आप ध्यान रखना, ठीक है। तो आज की क्लास में कोई डाउट है किसी को? आज की क्लास में कोई डाउट है किसी को? हाँ, तो जो भी साइकोलॉजी के स्टूडेंट्स हो, आपके आसपास पढ़ने वाले स्टूडेंट्स हो, तो उनको भी आप बताना, ठीक है, क्लासेस के बारे में उनको भी आप बताना, साइकोलॉजी या Geography या किसी और सब्जेक्ट के लिए भी हो तो। ये बताओ आज की क्लास में कोई डाउट है क्या किसी को? बताइए। Geography का मैम पूरा हो जाएगा? हाँ हो जाएगा, इजीली हो जाएगा, टेंशन मत लीजिए। ये वाला चैप्टर बड़ा है, बाकी सारे चैप्टर तो इतने बड़े नहीं है, छोटे छोटे हैं, और अगले वाली बुक के तो बहुत ही छोटे चैप्टर है, वो तो एक एक क्लास में ही कवर हो जाएंगे, टेंशन मत लो, हो जाएगा, ठीक है, टेंशन मत लीजिए, आराम से हो जाएगा। क्लियर? कोई डाउट है आज की क्लास में? Totally clear? बाकी भी स्टूडेंट्स बताइए, is there any doubt?
Is there in any doubt, any query? अगर फिर भी कोई डाउट या कोई क्वेरी हो तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ लेना, ठीक है। पीडीएफ मिल जाएगी आपको, ठीक है, पीडीएफ मिल जाएगी आपको, नोट्स मिल जाएंगे आपको। क्लियर? समझ आ रही है बात? चलो बहुत है आज के लिए इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। मिल जाएगी पीडीएफ आपको, मिल जाएगी, एक बार ये कंप्लीट करा दो फिर आपको मिल जाएगी, ठीक है। क्लियर? ओके, सो चलिए आज के लिए इतना ही है, मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में।